हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका abc academy पर। फ्रेंड्स, biology का क्लास देख रहे हो मानव शरीर के बारे में। आज का क्लास ये फिफ्थ है। इससे पहले मैंने चार क्लास अपलोड किया था जिसमें कि टॉप एक सौ बीस क्वेश्चन अपलोड किया था। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में आइए, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट का मैंने क्वेश्चन आंसर्स करवा दिया है, आप उसे देख लीजिए। देखिए, इस क्लास को देखने के बाद मानव शरीर के बारे में अप्रॉक्स चालीस क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं मतलब मेन मेन पॉइंट्स जो है, जो अभी आप क्वेश्चन के रूप में देख रहे हो, उसका भी एक वीडियो मैं अपलोड करूंगा, उसे आप जरूर देखिएगा। चालीस के आसपास रहेगा क्वेश्चन वो। इस वाले क्लास में आप कोशिश करिएगा सत्ताईस या अट्ठाईस प्लस मार्क्स लाने का। अगर आपका आज आ रहा है सत्ताईस प्लस, तो आप समझ लीजिएगा कि आपकी तैयारी अच्छे से हो चुकी है। इस टॉपिक के लिए खास करके नहीं, अभी आपको मेहनत करने की ज़रूरत है और आप इन सारे एक सौ पचास प्लस क्वेश्चन को याद कर लीजिए। आपका इस टॉपिक पे दो या तीन नंबर कहीं नहीं जाने वाला है। आपको पता है हर एक टॉपिक, हर एक एग्जाम में इस टॉपिक से आता है सवाल। आइए बिना टाइम बर्बाद किए देखिए आज का पहला सवाल, मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक है। ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है, मेलानिन हो जाएगा। मानव त्वचा को रंग कौन देता है? मेलानिन देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, त्वचा की ऊपरी सतह कहलाती है? एपिडर्मिस हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर बी। त्वचा की ऊपरी परत क्या कहलाती है? एपिडर्मिस। फ्रेंड्स, ये जो सवाल आप देख रहे हो ना, पिछले पंद्रह से बीस सालों में इन सारे सवाल को पूछा गया है। उन्हीं सवाल को मैंने इंक्लूड किया है जो आपके आने वाले एग्जाम में भी आएगा। इन्हीं सारे सवाल में से कोई ना कोई सवाल आता है। देखिए, मानव शरीर में मौजूद सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब, दांत की परत। मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा है? तो दांत का जो परत होता है जिसपे दांत सेट रहता है उसके बारे में कह रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर के कौन से अंग का प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सी में क्या है ये भी देख लीजिए, हर क्वेश्चन में बताता हूँ। मस्तिष्क का जो है वो प्रत्यारोपण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्तनपान के दौरान किस हार्मोन के कारण स्तन से दूध निकलता है? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है, ऑक्सीटोसिन के वजह से होता है ऐसा। देखिए, स्तनपान के दौरान किस हार्मोन के, तो ऑक्सीटोसिन के ही वजह से स्तन से दूध निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य की आंखों में कौन सा एंजाइम होता है जिससे जीवाणु मर जाते हैं? लाइसोजाइम हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रक्रिया द्वारा श्वसन के दौरान गैस रुधिर में प्रवेश करती है और फिर उसे छोड़ती है?
ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा, परासरण सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर में अनिवार्य अमीलो अम्ल अमीनो अम्लों की संख्या जो है वो कितनी है? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा, बीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही जवाब, लोहा। मायोग्लोबिन में कौन सी धातु होती है? तो लोहा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, छत्तीस पॉइंट नौ डिग्री सेल्सियस रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शारीरिक प्रक्रम से प्रोथोबिंब का निर्माण होता है, का मतलब का संबंध है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, रक्त जमाव। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपातकालीन स्थिति के दौरान कौन सा हार्मोन उत्सर्जित होता है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब, एड्रीनलिन हो जाएगा, एड्रीनलिन हो जाएगा, option number B. Next question, मानव शरीर में कौन ग्रंथि ऐसी है जिसका संबंध शरीर की उत्तेजना से है? अधिवृक्क ग्रंथि हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर सी। अधिवृक्क ग्रंथि का जो संबंध है वो किससे है? शरीर की उत्तेजना से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव का मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? तेरह सौ पचास ग्राम सही जवाब है, option number A. Next question, सामान्य मानव शरीर का तापमान होता है, बताइए कितना होता है? इनमें से कोई नहीं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि अट्ठानवे पॉइंट छह होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा अट्ठानवे पॉइंट छह होता है ऑप्शन नंबर, समझ लीजिए आप ये ई है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंख के रेटिना की परंपरागत कैमरा के निम्नलिखित में से किस भाग से तुलना की जा सकती है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, फिल्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिक ऊंचाई पर मानव शरीर में लाल रक्त कणिकाएं, बताइए वो क्या होगा इनमें से? संख्या में वो क्या होता है? बढ़ जाती है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, मस्तिष्क जिम्मेदार है, बताइए किस चीज़ के लिए? सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए, या शरीर के संतुलन के लिए, या इनमें से सभी, या फिर ऑप्शन ई ले लीजिए, इनमें से कोई नहीं।
आपको जवाब पता होना चाहिए कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही जवाब। सोचने के लिए, हृदय गति नियंत्रण के लिए, शरीर के संतुलन, इन तीनों चीज़ के लिए मस्तिष्क ही जिम्मेदार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं में वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब क्या होगा? बढ़ेगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव शरीर के किस अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? दीर्घ अस्थि हो जाएगा सही जवाब, option number B. Next question, thymus ग्रंथि द्वारा निर्मित हार्मोन का क्या नाम है? थाइमोसिन हो जाएगा सही जवाब, option number D. Next question, हमारे शरीर में मस्तिष्क का कौन सा भाग संवेगात्मक क्रियाओं को नियंत्रित करता है? थाइपोस हाइपोथैलेमस हो जाएगा सही जवाब, option number A. Next question कहता है कि गर्भाशय के लिए वैकल्पिक शब्द क्या है? यूट्रस हो जाएगा सही जवाब, option number A. Next question, haemoglobin की अधिकतम बंधुता होती है किस चीज के लिए? कार्बन मोनोऑक्साइड के लिए, ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक अंग श्वसन क्रिया में भाग नहीं लेता? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब है, बोमन संपुट हो जाएगा सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ई ई जी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? ऑप्शन नंबर सी सही जवाब हो जाएगा, मस्तिष्क की गतिविधि को मतलब उसका दर्ज करने के लिए, मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, पेप्सिन एंजाइम पाया जाता है आमाशयी रस में, ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। मानव त्वचा का रंग बनता है किस चीज से? मानव त्वचा का रंग बनता है तो मेलानिन हो जाएगा सही जवाब। मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही कि मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन सा है, तो मेलानिन। सेम क्वेश्चन है, मानव त्वचा का रंग बनता है किस चीज से? मेलानिन से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव हृदय में कक्षा की संख्या है, बताइए कितनी? चार हो जाएगा सही जवाब। मानव हृदय में कितनी कक्षा होती है? तो चार। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन रक्त में ऑक्सीजन अधिग्रहण का कार्य करता है?
हीमोग्लोबिन हो जाएगा सही जवाब, option number B. Next question, अधिकांश विषाक्त पदार्थों के विषाक्तता दूर करने की प्रक्रिया शरीर के किस अंग में होती है? ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा, लीवर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य है, क्या कार्य है बताइए? तो ऑक्सीजन का परिवहन हो जाएगा सही जवाब। शरीर में हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? ऑक्सीजन का परिवहन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब एक व्यक्ति वृद्ध हो जाता है तो सामान्यतः उसका रक्त का जो दाब है वो क्या होता है बताइए? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, घट जाता है। जब कोई आदमी बूढ़ा हो जाता है तो उसका रक्त दाब क्या होता है? घट जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भाग भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है? मेडू मेडुला आंवलागेटा हो जाएगा सही जवाब, आंवलागेटा नहीं आंवलागेटा हो जाएगा सही जवाब, ऑप्शन नंबर सी। और आज का लास्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस एक की उत्पत्ति यकृत का कार्य है? ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा, यूरिया का। तो फ्रेंड्स मैंने टोटल आपको एक सौ छप्पन क्वेश्चन करवा दिया मानव शरीर से रिलेटेड। आप हर एक क्लास को अच्छे से देख लीजिए, टोटल कितना आपका मार्क्स आ रहा है आप कमेंट इसमें ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक प्लेलिस्ट में नहीं आया तो फिर से आपको बता रहा हूँ कि एक बार प्लीज़ आप प्लेलिस्ट आकर चेक कर लीजिए। बहुत सारे टॉपिक का मैंने क्वेश्चन आंसर करवा दिया है, फिलहाल क्वेश्चन आंसर सीरीज चल रहा है इसलिए मैं अभी फिलहाल करवा रहा हूँ। और एक क्लास इसका आएगा biology का, आप देख लीजिएगा इस टॉपिक पे खास करके मानव शरीर के बारे में, जिसमें अप्रॉक्स फोर्टी बात मैं आपको बताने वाला हूँ इसी क्लास से, इसी टॉपिक से, जो बहुत बार एग्जाम में पूछा गया, आप उसे एक नज़र जरूर देख लीजिएगा। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे like comment and subscribe subscribe जरूर कर लीजिएगा। ऐसे ही फ्रेंड्स abc academy के साथ बने रहिए, अपना प्यार देते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thanks.